आज यकिनन बहुत खुशी का मौका है, बहुत ब्लेस्ट डे है, माशाला 75 यर्ज के आज अमरे साब हुए हैं, लेकिन उनकी एज मैं ही समझती हूँ कि नौजवानों से वो किसी तरह भी कम नहीं है, किसी भी लेहाद से, माशाला उनकी वो ही हिस्से मजा, वो ही तेज चलना वो ही खुल के कहका लगाना, वो सब कुछ काईम है, यह देखके बहुत खुशी भी होती है, बहुत रश्क भी आता है, तो मैं यह समरेश्टी हूँ, अंडित साब एक काम्याब तरीन इंसान है, as a poet, as a writer, and as a human being, मैं यह समरेश्टी हूँ, इंसान कुछ भी बन जाए, तक कि उसका, उसकी personality की जो positivity है, वो उसके इर्दगेर्द को, को उसने, उसका हिस्सा नहीं बनाया, तो वो, अम्दे साब की खुबी है, कि मैं समझती हूँ, हम सब उनका दामन पकड़के, हम सब writers आगे बढ़े हैं, कोई मुश्किल हो जाए, कोई छोटी सी भी बात हो उनका सहारा ऐसे है, कि हम उनने हर अपने दिल की बात कह सकते हैं, कि अमझे साब ये प्रॉब्लम है, उनको लिखने में है, पब्लिशिंग में है, मेरी किताब छपनी थी उन दिनों में, और मैं बड़ी परिशान थी, आपको पता है, पब्लिशिंग इस एन इशू, तो अ अमझे साब ने बिलकुल मुझे इतना हर्प किया है, कि मैं ये समझती हूँ, मैं अमर उनका मैं देना नहीं दे सकती, वो पाकिस्तान के सबसे बड़े पब्लिशर से, जहांगीर बुक से, उन्होंने मेरी किताब चपआ के दे, तो मैं ये समझती हूँ, कि यकीनां सब की दौाएं हैं उनके साथ, उनकी अल्ला ताला इसी तरह उनकी सिहत के साथ, उनकी जिन्दगी दरास करे, अपने हम सब के सरों पे, हम सब उनकी प्रिजन्स जो है, वो एक महफिल को जग मगाने के लिए मैं समझती हूँ, बहुत एहम रोल हो जाता है, हम जब साब आएं तो स अपने आपको ये समझते हैं कि आमजे साब की बैकिंग आपके साथ है, अगर इस महफिल के साथ है, इन दोस्तों के साथ है, अपने कबीले के साथ है, अपने तमाम नए लिखने वाले उनके साथ है, तो इससे बड़ी और क्या बास होती है, और जिन्दगी में और क्या चा हारीफ करने हैं, आपकी शक्सियत को अच्छा कह रहे हैं. राइटर तो देखें जी, पूरीज दुनिया उनको जानती है। अब मैं कहुं हुँ जी के उनकी गजल ऐसी है, उनकी नजम ऐसी है, तो ना तो ये मेरी अवकात है ना ये मेरा मुँ है राइट मैं यही कह सकती हूँ कि वो एक दुनिया के बड़े राइटर होने के साथ साथ वो पिलकुल इतने सादा इंसान है अभी तक मैंने कभी उन्हें नहीं देखा कि उनके वो एंटर हुए हैं तो उन्होंने सर्या अपनी गर्दे में लगाया है और ना उन् इज़त हम सब के लिए पूरे कभीले के लिए ऐसे ही है कि जैसे कोई सरबराव हुआ हुआ हमें भी ये तौफीक दे कि हम उनके नक्षे कदम पर चले हैं हम वो अपने आपको समझ दे ना लग जाएं चार शेर चार चीज़ें लिखके हम तो अब वादानी खास चीज़ हो ग उकर आइंटपिछाल को that शेएं और वही रहेगी आप अगर आटिफिशल हो वह रहेंगे तो वह नजर आ जाएगए झारा जाएंगा कि अंदर से टोद्ति ऊखम्रावार हूं चांपर के लिए पहिन। वे आजाते हैं वे बड़े इनसानों की निशानियां खूबियां और निश्आन दही करती हैं ये और आपको मैं समयतियों सिखाती हैं अगर हम ना समझेंगे ना सेंगे तो यह हमारी कोटाई अनकी रौनक, उनकी शख्सियत का, उनके मिजाज का जो एक खुश्वू है और एक जो उनकी प्रेजन्स का हिसास है वो अनला करे के हमारे साथ रहे माशाला वो तो इस मुलक का प्राइड है अमझे साम, अमझे साथ के साल की रहा है हम सब के लिए बड़ी खुशी का काम है बड़ा अच्छा लग रहा है इस सीवन का इसा बान कर और माशाला अला अमझे साथ को और लंबी जिनकी अताफ रभाए सेहर तो तो तद्रुस्ती के साथ वो तो मारे मुलक का एक आइक आइकॉन है और माशाला दूर दूर तक जाना जाता है और मेरे तो वो पसंदीदा शायर भी है मुझे तो यहां अगर इस वाले से भी बड़ी खुशी है हमें यह भी अच्छा लगता है अमझे साथ के उपर हमने एक अभी हाली में इस मुलकी हिन्मत की है वो एक स्टार है हमारे मुलका मैं इन से 1986 में मिला था जी पहली बार उस वक्त मैं कतर में सफारत खाने में पोस्टेट था और यह वहां पे आये थे और हमने कट्छे सफर किया बस वो दोस्ती ऐसी बनी फिर मैं हॉलन्ड में अमबैस्टर था यह वहां पे भी आये फिर अमरीका में मैं अमबैस्टर था वहां पे भी आये और फॉर्न ओफिस में जब मैं फॉर्न सेक्टरी था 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 उन्ने वहां पे भी इवेंट किया इनकी किताबें हमारे इटली में हमारे सफारत खाने ने इटली जबान में तर्जमा करा के चपवाई इसी हमागीर शक्सियत ऐसी फूबसरुत शक्सियत एहद साल शक्सियत पाकिस्तान के हिसे में आई और मिजाजन और अपनी समझ फरासत उसके हवाले से इनका कोई सानी नह इन्हों ने अपना मकाम खुद पैदा किया है और हमारे जैसे लाखों नहीं कुरोडों इनके परिस्तार हैं और इनके लिए द्वाइं निकलती हैं दिल से मैं आपको बताओं कि अभी ये स्क्रीन पे ड्रामा लगा हुआ है वारिस का हम उस वक्त कॉलिज में थे और आखरी क किस थी और मुझे याद है हम पाकिसान एर फॉर्स कॉलिज सर्गोदा से आ रहे थे तो वैन वाले ने हमसे पूछा नहीं क्योंकि आखरी किस थी उसने हमसे पूछा नहीं वो सीधा गुजरावाला के करीब हम पहुंचे थे अभी उस जमाने में जीटर रे उड़ती मोटर के साओ रहें इनके बच्चे इनके जो समदी हैं उनके साथ भी हमारा बहुत ही अच्छा रिष्टा रहा है तौ खदा तल्ला के हضोर इनके ये दौाएं हैं और इनकी विसातत से पाकिस्तान के लिए दौाएं बिसमिल्लाइ रह्मानिराहिम, अमजद इसलाम इंड़ साब हमारे भाई, बहनोई, as a poet, हम उनके सबसे बड़े fan, as a playwright, हम उनके बहुत, बहुत, कितनी में तारीफ करें उनकी, बहासियत इंसान, नहायत, नहायत humble, नहायत down to earth, नहायत, मैं कहते हूँ कोई, कोई जो एक आम में जो बात होती है, मेरा ख्याल है, वो उससे थोड़ा सा उंचा है, मुझे यहां पर बनो अपा की एक बात, बड़े अच्छी याद आ रही है, वो कहती थी, इश्वाक साब के बारे में, कि इश्वाक साब, हमारे family का, हानदान का, एक चतनावर, चतनावर दरخت हैं, मुखबत, उनकी दुआएं, और उनकी, मतलब, I am speechless, मेरी समझ में नहीं आ रहा कि उनकी तारीफ में इनसान क्या कहे, उनमें आम इनसानों वाली, मुझे आज तक उनमें कोई हसद, कोई तकबर, कोई ऐसी बात मैंने नहीं देखी, मैंने उनको हमेशा एक बहुत आला पाया और बड़ी महबत उन्होंने नहीं दीए, आला ताला उनको रहती दुनिया तक सलामत रखें, यह 75 वी सालगिरा है, मैं कहती हूँ, 175 मनाएं अमजद इसलाहुजे साफ को सबसे पहले तो मैं सालगिरा की मुझा देना चाहती हूँ, 75 वी सालगिरा है, आला ताला उनको बहुत लंबी जिंदगी दे, और वो एक एहद साथ समसियत हैं, एक बाक अमाल शायर, इस और बहुत सारे होते हैं, लेकिं वो एक बाक अमाल शा शवाया है, वो सखून ही सखूनू और उनकी जो शखूसियत है, वो मेरी जाट के लिए, मेरी जाख के लिए रूहानित और कमानित का महवर हैं, औरॉर मेरी जाख वैर हैं। औरhma हैं। उनके साथ और्ध मिससों के साथ बड़ा उच्छद ताहल्ग हैं। हreten और अमजद ऑ इतना माशालला उनका नाम उर्दू पढ़ने वाले चाहे शायर हैं चाहे दूसरी दुनिया में जिस जिस जगह पर जिस जिस खितें में उर्दू बोली जाती है मैं समझता हूँ एक आम शख्स भी अमझे असलाम उर्दू सब्सक्राइब से वाकिफ है अनको इजद अता की हुए और अल्ला ताला की जो अता है वो इस अदक में ज्यादा समझती हूँ कि उनके मिजज में बहुत ज्यादा इनके सारी है घरूर नहीं है और वो जो जूनिय झाल